बिहार की राजनीती में एक बार फिर सरकार का चहरा बदल सकता है लेकिन मुख्य मंत्री का नहीं दिन बर की बयान बाजी और पार्टियों के विधायकों की बैठक नए समीकरणों को संकेत दे रही हैं बाच्पा के विदायकों और सांसदों की पतना में हुई बैठक वहीं जीतन राम मानजी ने अपने विदायकों के साथ हुई बैठक में कहा जहां पी एम मोदी वही हम बिहार में मुखमतरी नितिश कुमार के नेतुरत वाली महागडबंदन सरकार कायम रहेगी या फिर गिर जाएगी इसकी तस्वीर साफ होना अभी बाकी है लेकिन आरजेडी और जेडी यू की वोर से हो रही बैरमाजी से साफ है कि नितिश कुमार किसी भी समय पाला बदल सकते हैं महागडबंदन का साथ छोड़ फिर एंडी के खेमे में जा सकते हैं शनिवार को पटना से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर जारी रहा बिहार के मुखमतिन नितिश कुमार के आवास पर जेडी यू की कोर गुरूप की बैठक हुई हाला कि पार्टी विधायक दल की बैठक रईवार सुबा दस बजे होगी स्यासी हलकों में कास लगाया जा रहा है कि नितिश कुमार आज ही अपने पद से इस्तीफा दे कर नई सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं अटकलें ये भी लगाई जा रही है कि नितिश कुमार रईवार को नए मुखमंतिरी के रूप में शपत ले सकते हैं इस भी जदियों निता नवीन कुमार ने आरजेडी नितुरुत पर बड़ा आरोप लगाए है उन्होंने कहा कि गोटालों के कारण आरजेडी नितुरुत बेचैन है उधर पतना में आरजेडी विधायकों की विब्बै ठक हुई पार्टी नेता मनोज कुमार जहा ने कहा कि बैठक में कई मुद्दो पर चर्चा हुई सभी विधायकों ने पार्टी के अध्यक्षिद लालु यादा को नेड़े लेने के लिए अधिकरित कर दिया है बिहार में राजनेतिक गहमा गहमी के बीच भाजपा की पटना में कोर कमिटी की बैठक होई बैठक में भाजपा सांसर शुषील कुमार मोदी, केंद्री मंतरी नित्यानंद राय, प्रदेश अध्यक्ष समराठ चौधरी समेथ दूसरे बड़े नेता मौझूद रहे कोर कमिटी के अलावा भाजपा की कार समिती की बैठक पटना इस्तित कारियाले में होई बैठक में पार्टी के तमां बड़े नेता होने हिस्सा लिया बिहार और देश के हित में केंद्रे नेत्रित के निर्ने के हम सब साथ है बात दर्वाजा खुलने और बंद करने के लिए बात है कि बिहार से कैसे अपरात को हम सब कम करें, खत्म करें अगर नितीज जी के दिल के अंदर ये भावना जगती है कि महागटबंदन नहीं NDA और परधाल मंत्री नरेंदर मोदी जी की ने तुरित्व में 2024 जो है दिल्ले में सरकार बनना चाहिए उसके लिए भारते जनता पार्टी का दर्वाजा एलक्सन के एक दिन पहले तक भी खुला हुआ है बिहार में वर्तमान राजनिती की सिती के बीच लज़ेपी नेता चराग पासवान ने स्यासी उठापठक के बीच कॉंग्रेस विधायक दल की बैठक कल होगी सवाल उठता है कि आखिर इंडी गडबंधन में ऐसा क्या हुआ कि विपक्षी इक्ता की शुरुआत करने वाले नितीश कुमार महागडबंधन से दूरिया मनाते दिख रहे हैं हलाकि ललन सिंग को जे डियू के अध्यक्षपद से हटाये जाने के बाद से ही नितीश के महागडबंधन छोड़ने की अठकलें लगाई जाने लगी थी लेकिन करपुली ठाकूर को भारत रतने देने के अलान के बाद परिवारवाद पर उनके बयान ने इसे और हवा दे दी उनके इस बयान पर लालुई यादाओ की बेटी के ट्वीट ने इस खाई को और गहरा कर दिया